सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur recipes में। दोस्तों, आपने मेरी इस RECIPE को इतना प्यार दिया, इस पर पंद्रह मिलियन व्यूज़ आए हैं। साथ ही बहुत सारी रिक्वेस्ट आई कि मैम इसी तरह की हमारे साथ एक RECIPE शेयर करो जो हेल्दी हो और टेस्टी भी हो। तो आज मैं आपके लिए कम तेल में गेहूं के आटे से बनने वाले खस्ता PINWHEELS की RECIPE लाई हूँ। जैसा प्यार आपने उस वीडियो को दिया था, इस वीडियो को भी ज़रूर दें और पूरी वीडियो ज़रूर देखें।
ये सबसे पहला काम जो हम करेंगे वो हम आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो आटा लगाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है दो कप गेहूं का आटा। उसके बाद गेहूं के आटे में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन का, उसको दोनों हाथों से रब करके इसमें आटे में डाल देंगे। साथ ही यहाँ पे मैं डालूंगी दो बड़े चम्मच देसी घी के, ताकि वो बहुत ही अच्छा खस्ता फ्लेवर दे सकें, करारा फ्लेवर दे सकें। और अगर आप देसी घी पसंद नहीं करते या अवेलेबल नहीं है तो देसी घी की जगह आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीन बड़े चम्मच आप रिफाइंड ऑयल के डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को पहले हल्के हाथों से हम मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक का या स्वाद के अनुसार नमक। बस हमें इस आटे में अजवाइन, घी और नमक डालना है। उसके बाद बस नॉर्मली जैसे हम आटा गूंथ कर तैयार करते हैं वैसा हम गूंथ कर तैयार करेंगे। पर यहाँ पे हम एक बात का ध्यान देंगे कि जो आटा हम लगाएंगे वो सख्त होना चाहिए, सॉफ्ट वाला आटा हम बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे। तो कोशिश यही कीजिएगा कि जितने से जितना कम पानी आप इस्तेमाल कर सकें उतना कम पानी का यूज़ करके आप ये आटा लगाकर तैयार करें। यहाँ पे मैंने आधे ग्लास के करीब पानी का यूज़ किया है क्योंकि आटे की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा थी। बस आप इतना ध्यान दीजिएगा कि आटा सख्त होना चाहिए, सॉफ्ट आटा मत लगाइएगा। तो अब धीरे धीरे करके मैंने इस आटे को गूंथ लिया है अच्छी तरह से। अब लास्ट में जब आप देखें कि आपका आटा अच्छी तरह से गूंथ कर तैयार हो चुका है, आटा सख्त होने के साथ साथ थोड़ा सा चिकना भी होना चाहिए क्योंकि हम उसे बनाते वक्त हमें परेशानी ना हो। तो उसे चिकना करने के लिए लास्ट में आप फिर से एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर लीजिएगा। मैं देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ इसलिए लास्ट में मैं देसी घी ही डालूंगी। आप जो भी इस्तेमाल कर रहे हो लास्ट में फिर से जब पूरी तरह से आपका आटा गूंथ कर तैयार हो जाए तब उसे फिर से एक मिनट देसी घी से हम गूंथ लेंगे। तो ये देखिए उससे क्या होगा, लास्ट में फिर से गूंथने से ये चिकना भी हो जाएगा, सख्त भी रहेगा और थोड़ा चिकना भी हो जाएगा। तो जब आप फिर से इसे अच्छी तरह से गूंथ लें तो बस अब हम इसे ढककर पाँच से दस मिनट आराम करने देंगे ताकि अच्छी तरह से सेट हो जाए। जब तक हमारा आटा आराम करके तैयार हो लेता है तब तक हम इसकी स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो मैं इसे ढक लेती हूँ। अब स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल का। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम उसमें एक छोटा सा प्याज डालेंगे। उसे बिल्कुल बारीक टुकड़ों में मैंने काट लिया है। अब हमें प्याज को पकाना है, दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर पका लीजिए। हल्का हल्का से ये पक जाना चाहिए।
तो अब आप देख रहे हैं हल्का हल्का सा जो प्याज है पिंक हो चुका है, अच्छी तरह पक चुका है। तब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो आज का जो नाश्ता बना रहे हैं हम, उसकी स्टफिंग आपके ऊपर है, आप जैसी भी बनाना चाहें। पर आज मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो से तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। इन्हें मैंने दो विसल लगाकर उबाल लिया था। उसके बाद ठंडा होने के बाद मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, ये इंदौर वाले आलू हैं। और एक कप मटर, मटर भी उबले हुए लिए हैं। अगर आप मटर नहीं ले रहे हैं तो चार से पाँच आलू का इस्तेमाल कर लीजिए। साथ ही हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च। हरा धनिया बाद में डालेंगे, अभी हरी मिर्च डाल लेते हैं पहले। अब हमें क्या करना है, इसे मैश करना है। वैसे आप चाहें तो इसे कढ़ाई में डालने से पहले ही मटर को मैश करके फिर डाल सकते थे, पर यहाँ पे मैं कढ़ाई में ही इसे मैश करती जाऊँगी और मिलाती जाऊँगी। इससे क्या होगा, कढ़ाई में होने की वजह से उनमें क्रिस्पी क्रिस्पीनेस भी आने लग जाएगी और हल्का हल्का वो पकने भी लग जाएँगे। तो ये देखिए, आप इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह चलाते हुए मैश कर लीजिए। आलू और मटर उबले हुए हैं तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी बिल्कुल भी। तो ये देखिए, इस तरह से हम इसे मैश करते रहेंगे जब तक मटर अच्छी तरह मैश ना हो जाए, क्योंकि हम साबुत मटर का इस्तेमाल PINWHEEL में नहीं कर सकते, इसलिए हम उसे मैश करेंगे। अब थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल आलू और मटर अच्छी तरह से मैश हो चुके हैं और मिल भी मिल भी चुके हैं। साथ ही आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, जब मैं इसे मिला रही हूँ तो ये कढ़ाई को बड़ी आसानी से छोड़ रहे हैं, मतलब ये मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से भुना जा चुका है। तो अब बारी है सूखे मसालों की। जब आलू मटर का मसाला अच्छी तरह भुन जाएगा तब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो चलिए सूखे मसालों में देख लेते हैं हम क्या-क्या लेंगे यहाँ पर। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार नमक। उसके बाद एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और दो से तीन पिंच हल्दी। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे जब तक ये सारा मसाला सूखे मसालों के साथ मिल ना जाए। अब हमारी स्टफिंग बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार है, खाली इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालने की देरी है, बस वो डाल देंगे। फिर इसे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस सारे मसाले को हम एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। आप जब इस तरह से भूनकर मसाले को बनाएंगे ना तो उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये भुना जा चुका है, बिल्कुल मटर आलू मिक्स हो चुके हैं। साथ ही इसने बर्तन को भी बहुत अच्छी तरह से छोड़ दिया है। थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेते हैं इसमें, इसे भी कर लेंगे मिक्स। उसके बाद इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। तो हमारा मसाला भुना जा चुका है। अब हम एक काम कर लेते हैं, सबसे पहले आटा चेक कर लेते हैं कि दस से बारह मिनट हो चुके हैं, हमारा आटा सेट हो चुका है या नहीं। तो ये हो चुका रेडी।
अब ये देखिए आटे को ओपन कर लेते हैं। आटा बहुत अच्छी तरह से सेट हो चुका है। तो आटे को एक मिनट फिर से हम सेट कर लेंगे थोड़ा सा हाथों से। उसके बाद एक बड़ी सी लोई, जितनी रोटी की लोई होती है ना उससे डबल, मतलब एक बड़ी सी लोई हम तोड़ लेंगे इसकी। तो बस अब हम इसे थोड़ा सा हाथों से रोल कर लेते हैं। अब हमें इसे बेल कर तैयार करना है। अब हमारी जो स्टफिंग थी वो भी ठंडी हो रही है एक प्लेट में, तब तक हम, हमने जो लोई तोड़ी थी आटे की, हम उसे बेल लेते हैं। इस लोई को बेलते वक्त आपको सूखे आटे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही रिफाइंड ऑयल की, क्योंकि हमने इसे इस तरह से गूँथा था कि इसे बनाते वक्त ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। सख्त आटा है इसलिए बड़ी आसानी से आप इसे बेल पाएंगे। तो देखिए जितना बड़ा आप इसे बेल सकते हैं उतना बेल लीजिए, पर बहुत ज़्यादा पतला मत बेलिएगा, थोड़ी सी थिकनेस इसकी रखिएगा। अब हम क्या करेंगे, हमने जो स्टफिंग बनाई थी उसको इसमें डालेंगे और फैलाते जाएंगे। ये देखिए जहाँ जहाँ आपको जगह खाली लगे वहाँ वहाँ थोड़ी स्टफिंग डालिए, फिर इसे चम्मच से फैला लीजिए। इस तरह आपको पूरी रोटी के ऊपर स्टफिंग को फैलाना है। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से पूरी रोटी के ऊपर आप इसे फैला लीजिएगा। थोड़ा दबाते जाइएगा, स्टफिंग का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल मत कीजिएगा, वरना क्या होगा स्टफिंग बाहर निकलने लग जाती है। दो से तीन बड़े चम्मच काफ़ी हैं इतनी इतनी रोटी के लिए। उसके बाद हम इसे करेंगे रोल। देखिए रोल करने के बाद मैं इसे थोड़ा सा और इस तरह हम फैला लेंगे हाथों से। अब हम इसे करेंगे कट। तो स्टार्टिंग के हिस्से को थोड़ा साइड कर लेते हैं क्योंकि इसकी शेप बिल्कुल प्रॉपर नहीं होती। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा कट करेंगे। ये देखिए आधे इंच के करीब टुकड़ा हम कट कर लेंगे और उसके बाद उसे हाथों के प्रेशर से सेट कर लेंगे। सेम प्रोसेस हमको रिपीट करना है। थोड़ा सा हमें चाकू से कट कर लेना है और उसके बाद इसको बस दोनों हाथों के बीच में आप इसे रख दीजिए और दबाव से इसे सेट कर लीजिए। बिल्कुल परफेक्ट इसकी शेप आ जाएगी। इसी प्रोसेस को हम रिपीट करेंगे और सारे PINWHEELS को बनाकर तैयार करेंगे। मेरी जो पहले RECIPE थी वो मैंने मैदा से बनाकर आपके साथ शेयर की थी, जिसको आप लोगों ने इतना पसंद किया है, तो इसीलिए उस पर डिमांड भी थी कि मैम इसको थोड़ा हेल्दी बनाइए। तो उस RECIPE को मैंने थोड़ा और हेल्दी बना के आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए सभी PINWHEELS हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। अब एक कढ़ाई में हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल दो से तीन बड़े चम्मच के करीब। जैसे ही हमारा तेल मीडियम गर्म होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, मीडियम गर्म हो, तभी आप सारे PINWHEELS इसमें डाल दीजिए। पहले एक साइड से पाँच से छः मिनट पकने दीजिएगा। जब पाँच से छः मिनट हो जाएंगे फिर हम इन्हें करेंगे टर्न। मतलब दोनों साइड से हमें लो फ्लेम पर, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा ताकि अंदर तक पक पाए। और लो फ्लेम पर क्या होता है, बहुत अच्छे क्रिस्पी भी बनते हैं। तो बस इस तरह से हम दोनों साइड से इन्हें पकाएंगे जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाएं। दस से बारह मिनट हो चुके हैं और इनका कलर आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छी तरह से पके जा चुके हैं। तो बस अब इन्हें कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं किचन टॉवल पे। फिर ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं।